हेलो, नमस्कार, आदाब, मैं राजेंद्र। स्टूडेंट्स, आज हम अपना एक नया चैप्टर शुरू करेंगे जिसका नाम है तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, कि अगर इंसान तंदुरुस्त हो तो वो हज़ारों के बराबर है। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं, इसको पढ़ते हैं। इसमें क्या लिखा हुआ है, तंदुरुस्त और सेहतमंद जिस्म के लिए ताज़ा हवा चाहिए। तो ये कहता है कि इंसान को अगर अपना तंदुरुस्त रहना है या सेहतमंद जिस्म रखना है तो उसके लिए हमें क्या चाहिए, ताज़ा हवा चाहिए। जैसे ये तंदुरुस्त बता रहा है अपने आप को यहाँ पे, तो इसके लिए बता रहा है यहाँ पे कि हमें क्या चाहिए, ताज़ा जो है वो हवा की ज़रूरत तो होती है तंदुरुस्त और सेहतमंद जिस्म रखने के लिए। उसके बाद क्या आता है यहाँ पे, साफ़ पानी चाहिए। पानी जो होता है वो हमें बिल्कुल साफ़ चाहिए पीने के लिए, चाहे किसी भी इस्तेमाल करने के लिए। वो जो पानी जो होता है वो हमें अपने जिस्म को तंदुरुस्त रखने के लिए और सेहतमंद बनाने के लिए हमें पानी भी साफ़ चाहिए, पानी की भी साफ़ पानी की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट पेज पे स्टूडेंट्स यहाँ पे इसमें लिखा हुआ है मुकुई गज़ा चाहिए। मुकुई गज़ा क्या हो गया, ताकतवर गज़ा क्या हो गया, खाना, कि ताकतवर खाना चाहिए हमें। फिर उसके बाद लिखा हुआ है हवा को साफ़ रखने के लिए दरख्तों की हिफाजत करना ज़रूरी है। इसने पीछे बोला ना कि साफ़ हवा चाहिए हमें तंदुरुस्त रहने के लिए, लेकिन साफ़ हवा कहाँ से आएगी, तो कहता है कि हवा को साफ़ रखने के लिए हमें क्या करना चाहिए, दरख्तों की हिफाजत करनी ज़रूरी है। जिनके पेड़ पौधों की हिफाजत करना हमारे लिए, हिफाजत मतलब उनको बचा के रखना काफ़ी ज़रूरी है। ठीक है, जैसे ये यहाँ पे बता रहा है तस्वीर में। फिर कहता है उबला हुआ पानी साफ़ होता है, इसलिए पानी उबाल कर पीना चाहिए। तो इसने कहा था ना पीछे कि हमें पानी जो साफ़ चाहिए, और साफ़ कैसे होता, उबला हुआ पानी जो होता है वो कहता है साफ़ होता है, तो हमें क्या करना चाहिए, इसलिए पानी हमें उबाल कर पीना चाहिए। जैसे ये यहाँ पे इसने पिक्चर में दिखाया हुआ है। नेक्स्ट पेज में कहता है ये मकुई गज़ा में दूध और गोश्त शामिल हैं। ठीक है, अब इसने कहा था कि मकुई गज़ा यानी कि ताकतवर खाना चाहिए। ठीक है, तो इसमें क्या क्या बताया इसने कि ताकतवर खाने में आ गया मकुई, यानी कि ताकतवर गज़ा खाना हमें आता है हमारे दूध, गोश्त, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। ताज़ा फल हो गया, दालें हो गई और सब्जियां भी ताकतवर गज़ा हैं। ये सारी चीज़ें ये भी कहता है कि इसमें आती हैं, ये भी ताकतवर गज़ाओं में, खानों में ही आती हैं, जैसे ये यहाँ पे दिखा रहा है यहाँ पे तस्वीर में। उसके बाद नीचे इसने लिखा हुआ है यहाँ पे जिस्म सेहतमंद हो तो आदमी सब काम कर सकता है। कहता है कि अगर इंसान का जिस्म जो है वो सेहतमंद हो तो इंसान जो है वो हर एक काम अच्छे से कर सकता है। एक तंदुरुस्त जिस्म ही तंदुरुस्त दिमाग होता है। तो ये कहता है कि अगर इंसान का जिस्म जो है तंदुरुस्त है, यानी कि वो सेहतमंद है, अच्छा है, तो एक तंदुरुस्त जिस्म में ही तंदुरुस्त दिमाग होता है। तो अगर इंसान एक तंदुरुस्त है, सेहतमंद है, अच्छा है, तो उसका दिमाग भी क्या होगा, तंदुरुस्त होगा, तेज़ होगा। ठीक है, फिर कहता है इसीलिए कहते हैं कि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है। तो कहता है कि इसी वजह से हम ये कहते हैं कि तंदुरुस्ती जो है वो हज़ार नेमत है। तो स्टूडेंट्स, ये थी हमारी छोटी सी कहानी तंदुरुस्ती हज़ार नेमत। आगे इसके हैं लफ्ज़ और मानी। सवाल नंबर 1 यानी कि पढ़िए और लिखिए। अब कहते हैं मुकवी, मुकवी क्या होता है? कुव्वत देने वाला, कुव्वत देने वाला यानी कि एनर्जी, ताकत देने वाला, ठीक है। तंदुरुस्त क्या होगा? तंदुरुस्त होता है सेहतमंद। तो हम यहाँ पे रखते हैं। आगे इसके सवालात और जवाबात हैं और खाली जगह हैं, ये हम अपने दूसरे लेक्चर में करेंगे। थैंक यू स्टूडेंट्स, शुक्रिया। अगर कहीं से समझ नहीं लगती है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। आप पूछोगे तो मैं आपको बताऊंगा, अगर नहीं पूछोगे तो मुझे भी पता नहीं चलेगा कि आपको समझ आया नहीं। इसलिए बेटर है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा पूछें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने डाउट क्लियर करें और अपनी फेयर नोटबुक में इनको लिखें इसको। और आपने लिखना है बिल्कुल साफ तरीके से, अपने हैंड राइटिंग का ध्यान रखना है, फॉर्मेशन का पूरा, और आपने इनको लर्न भी करना है जो मैं आपको साथ साथ में पढ़ा रहा हूँ। थैंक यू स्टूडेंट्स, शुक्रिया।